अस्सलाम वालेकुम, welcome back with another video. आज की वीडियो में हम लोग एक छोटा सा टॉपिक लेकिन मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक को डिस्कस करेंगे, कैसे हम लोग T-shirt design बनाएंगे Illustrator में और उसकी फाइल भी Illustrator में ही ईपीएस फाइल बनाएंगे। अक्सर लोग कहते हैं कि हमने देखा है वीडियोस में और हमारे एक यूट्यूबर उन्होंने भी हमें यही कहा कि अक्सर लोग क्या करते हैं, Illustrator में फ़ाइल बनाते हैं ईपीएस, फिर उसको Shutterstock सॉरी फोटोशॉप में अपलोड कर, फोटोशॉप में ओपन करके फिर फाइल अगेन मॉकअप में डाल के अपलोड करते हैं। तो मैंने उन्हें यही कहा था कि आप लोग Illustrator में फ़ाइल बनाते हैं तो Illustrator में ही उसका प्रीव्यू बनाएं, वहीं पर ही सेव करें ईपीएस फाइल को और देन अपलोड करें किसी third platform like Freepik, Shutterstock वहाँ पर। तो उनकी रिक्वेस्ट पे आज हम लोग ये वीडियो बना रहे हैं कि सबसे पहले कुछ फाइलें मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैंने डाउनलोड की हुई थी, ये देखें ये जो फाइल है ये Freepik से मैंने डाउनलोड की थी वेक्टर वाली। इसमें ना ये आपको नज़र आ रही होगी t-shirt, ठीक है, t-shirt design आपको नज़र आ रहा है। अब आपने सिंपल करना क्या है, बहुत ही सिंपल स्टेप है, वो मैं आपको कुछ बना के नहीं दिखा रहा, बनी बनाई चीज़ को थोड़ा प्लेस करके दिखाऊंगा कि कैसे काम करती है, ठीक है। अब आपने क्या करना है, जैसा मैं आपको दिखा रहा हूँ ये एक लोगो है, ठीक है, ये एक लोगो बस बना पड़ा है, इसका मैं बैकग्राउंड रिमूव कर देता हूँ, ठीक है। ये लोगो बना पड़ा है, इसका मैंने कॉपी किया यहाँ से। अब मैं क्या करूँगा, एक मैं सेपरेट टेम्पलेट खोल लूँगा जिसमें हम लोग अपनी न्यू फाइल क्रिएट करेंगे जो अपलोड भी कर सकते हैं। बहुत ही सिंपल वे है। मैं अगेन वही कह रहा हूँ कि मैं आपको design बनाना नहीं सिखा रहा, मैं सिर्फ ये सिखा रहा हूँ कि कैसे आप लोगों ने टेम्पलेट फाइल बनानी है Freepik, Shutterstock या Adobe Stock के लिए। क्योंकि अक्सर लोगों का इस सवाल ये होता है कि हम Illustrator के अंदर कैसे प्रेजेंटेबल चीज़ बनाएं, वो उसमें शेडोज़ नहीं आ रहे होते, इफेक्ट्स नहीं आ रहे, तो उसको कैसे रिजॉल्व करें। बहुत ही ईजी वे है, अभी मैं आपको बताता हूँ। थोड़ा सा Illustrator हैंग हो चुका है। हैंग इसलिए हो जाए क्योंकि हम लोग क्रैक फाइल यूज़ करते हैं, क्रैक्ड सॉफ्टवेयर होता है, जिसका मेरा भी क्रैक्ड ही है, पेड नहीं है, ठीक है। थोड़ा सा वेट करते हैं इसको, जैसे ओपन ये रिजॉल्व होता है इशू, देन हम लोग फाइल क्रिएट करते हैं। हो जाओ हो जाओ, ओपन ओपन ओपन। जब तक ओपन हो रहा है तब तक आप एक काम करें, कमेंट सेक्शन में एक लिखें जाके T-shirt design. जो जो बंदा लिखेगा t-shirt design, इसका मतलब कि मैं मैं यही समझूंगा कि वो लोग t-shirt design पे काम करना स्टार्ट कर दिया उन लोगों ने, और वो Freepik, Shutterstock इन ऐसी websites पे चीज़ें अपलोड कर रहे हैं। आई होप सो आपका काम चल रहा होगा और न्यू से न्यू चीज़ें आप लोग क्रिएट कर रहे होंगे। वैसे एक दफ़ा ये Illustrator की फ़ाइल ठीक हो जाए देन हम लोग नेक्स्ट काम करते हैं। हाँ, ये हमारी फ़ाइल ठीक हो चुकी है, ये देखें इसको मैं बंद कर देता हूँ। अब मैंने क्या करना है, यहाँ पर ना एक न्यू फाइल क्रिएट करता हूँ, आपको दिखाता हूँ कैसे। मैंने फ़ाइल का साइज़ देख लिया, यहाँ पे थ्री थाउजेंड बाई थ्री थाउजेंड ले लिया है, जो कलर मोड है वो आर जी बी लिया है और रेजोल्यूशन वन फिफ्टी ही। ये मेरी फ़ाइल आ गई है। यहाँ पर मैंने कोडर पाए का लोगो प्लेस कर दिया, ठीक है। सबसे पहले तो मैंने यहाँ लोगो डाल दिया।
नेक्स्ट मैं क्या करता हूँ, यहाँ से अब ये देखें ये भी एक t-shirt है और यहाँ पर भी t-shirt है। मैं ये वाली t-shirt को कॉपी करता हूँ, ठीक है। इसके साथ शेडोज़ भी हैं, शेडोज़ को अलग से कॉपी करना पड़ेगा। इसका अब देखें ये फ्रंट है, ये बैक है। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि फ्रंट ही लूँ, ठीक है, ताकि मेरा काम जल्दी से जल्दी कंप्लीट हो जाए। अच्छा, मैं यहाँ पर इसको प्लेस कर देता हूँ और इस फाइल को मैं बंद कर लेता हूँ, ठीक है। आपने वो सेम फाइल में एडिट नहीं करना, न्यू टेम्पलेट बना के इसको एडिट करना है। अब मैं क्या करूँगा, इसको सबसे पहले अनग्रुप करूँगा, ये जो एरिया इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। अब ये देखें ये जो हमारी शर्ट है ये यहाँ पर मौजूद है पूरी की पूरी विद शेडो। आप लोग देख सकते हैं शेडो भी आ रहा है इसका विद आपके साथ सारी जो चीज़ें हैं t-shirt में कंप्लीट अवेलेबल हैं। <clears throat> तो ये देखें इसको थोड़ा सा मैं एडिट करता हूँ। अब मैं क्या करूँ, थोड़ा सा प्रेजेंटेबल बनाने के लिए हमें थोड़ा सा आर्ट बोर्ड को चेंज करना पड़ेगा। कैसे, थोड़ा सा इसको मैं बड़ा करता हूँ, यहाँ पर प्लेस करते हैं अपनी शर्ट, यहाँ पर प्लेस करते हैं अपना लोगो और इसको थोड़ा सा मैं बड़ा कर देता हूँ, ठीक है। अक्सर लोग पूछते हैं प्रेजेंटेबल कैसे करें, थोड़ा सा आप लोग Freepik Shutterstock पे जाके देखें कि उन्होंने t-shirt को कैसे design किया था, उससे मिलता जुलता अपना design आपने सेट करना है। अब देखें ये जो है ना इसके यहाँ पर प्रॉपर्टीज़ में जाते हैं, अगर मैं इसको अनग्रुप करूँगा तो थोड़ी चीज़ों में इशू आ सकता है। तो मैं क्या करूँगा कि यहाँ पर जो इसका मेन बेस है उसका कलर चेंज कर लेते हैं हम लोग यहाँ से। ये आपको अगर नज़र आएगा, ये देखें ये इसका मेन बेस है, इसका कलर मैं ये रख देता हूँ कुछ। अगेन इसके ऊपर वाले यहाँ से लेयर्स पे काम करना है आपने, कोशिश करें लेयर्स को थोड़ा सा डीपली फॉलो करें ताकि आपका काम सही रहे, ठीक है। ये देखें मैं कुछ एक काम करता हूँ यहाँ पर, देखें अगर मैं इसको रेड रख देता हूँ तब भी बेहतर है, या इसको पर्पल की तरफ लेके चलते हैं, यहाँ पर इसको मैं रेड रख देता हूँ, ठीक है। ये जो शोल्डर्स हो गए और जो इसकी नेक है उसका सेकंड शोल्डर, इसको भी मैं रेड रखता हूँ, ठीक है। अगेन ये थोड़ा सा काम आपको देखना पड़ेगा। इफ़ अगर आप इसको अनग्रुप करते हैं, अगर मैं इसको अनग्रुप करता हूँ, ये देखें अभी अलग अलग चीज़ें नज़र आ रही होंगी, ठीक है। अब मैं इसको क्या करूँगा, थोड़ा सा इसको डार्क रेड रख लेता हूँ, लेकिन इसको मैं एक काम करता हूँ, मैं डार्क ऑरेंज रखता हूँ इसको, कुछ ऐसा कर लेते हैं, ठीक है। इसको लाइट ऑरेंज भी रख सकते हैं, डार्क भी रख सकते हैं, आपकी जो भी चॉइस हो, जैसे आपको अच्छी लगे t-shirt. अब जो साइड्स हैं इसकी, इसको बेशक मैं अभी डिलीट कर देता हूँ अभी के लिए, क्योंकि हमने सिंपल से सिंपल हमें t-shirt चाहिए। ये देखिए मैं अगर इसको इस वाले एरिया को डिलीट कर दूँ ना, ये देखें कुछ ये हमारी t-shirt बनी, इसको मैं डिलीट कर देता हूँ। ये अभी तक हमारा t-shirt design है कुछ ऐसा। अब जो ये ऊपर इसका टॉप वाला एरिया है इसको मैं सेलेक्ट करके ना मैं काम करता हूँ, ये ग्रीन के ब्लूइश या ग्रीन कर देता हूँ, ठीक है। ये कर दिया, ये हमारा अभी तक कुछ ऐसा design है, ठीक है। अब हमने क्या करना होता है, यहाँ पर अपना लोगो प्लेस करना होता है। अगर इस लोगो को मैं ये जो ग्रीन सॉरी ऑरेंज वाले इसकी जगह मैं इसको पर्पल कर दूँ, मेरे हिसाब से पर्पल या ब्लू बेटर लगेगा एज़ कंपेयर टू दूसरे की निस्बत, ठीक है। इसको मैं अगेन ब्लू करता हूँ और इसको मैं थोड़ा इस ब्लू को मैं डार्क कर लेता हूँ थोड़ा सा, ये देखें कुछ ऐसा इफेक्ट आ रहा है, इसको मैं थोड़ा सा लाइट करता हूँ और ठीक है, जो लाइन है ये आप बेशक रहने दें। ये design आपका कुछ ऐसा बन रहा है। अब इस लोगो की कॉपी ना मैं, अब इसमें से मेन जो हमारा टारगेट है वो ये चीज़ थी, ठीक है। इसको मैं कॉपी किया, मैंने इसको अरेंज टू फ्रंट कर दिया। ये देखें ये हमारा design आ गया। अब इसको मैं सेंटर में प्लेस कर लेता हूँ। अक्सर टी शर्ट्स में सेंटर में प्लेस होता है, मैं सेंटर में प्लेस कर देता हूँ इसको। यहाँ पर कुछ मैं इसको प्लेस कर देता हूँ सेंटर में, ठीक है। थोड़ा सा छोटा कर लेते हैं। ये तो हमारा आ गया design एक चीज़ का। अब जो दूसरा क्या होता है, वो लोग क्या करते हैं, यहाँ पर ना इसकी मैं कॉपी बना लेता हूँ इसकी। यहाँ पर बिल्कुल कॉर्नर पे ना एक छोटा सा वो लोगो अपनी कंपनी का गेन डालते हैं यहाँ पर टॉप पे करके। यहाँ पर अक्सर t-shirt में जेबें होती हैं, जेब बनी होती हैं, वो भी बना सकते हैं, ना बनाना चाहे तो वो कोई इशू नहीं है। यहाँ पर प्लेस करके ना इसको थोड़ा सा बड़ा करके मैं नीचे सेंटर में प्लेस कर देता हूँ। ये देखें कुछ ऐसे लोगो तैयार होता है। अभी देखें t-shirt इस तरह तैयार हुई है। अब इसको आप चाहें इन सबको अपने ग्रुप कर लेना है, ठीक है, क्योंकि ग्रुपिंग लाजमी है। ये लोगो भी ग्रुप है, ये भी ग्रुप है। इसका एक मैं बैकग्राउंड डाल देता हूँ कुछ ऐसे करके। ये देखिए ये बैकग्राउंड डाला है। इस बैकग्राउंड को मैं काम करता हूँ, ग्रेडियंट देता हूँ यहाँ से। ग्रेडियंट कैसे देते हैं, कलर के साथ एक छोटा सा बॉक्स होता है ग्रेडियंट का, इस पर क्लिक करेंगे, ये ग्रेडियंट आ गया। इसको मैंने सेंटर में कर लिया, सर्कल में। अब जिसका कलर है ना, मैं एक काम करूँगा यहाँ से पिक कर लूँगा कुछ आई थिंक सो ऑरेंज और डार्क ऑरेंज। ये कलर नहीं ज़्यादा बेटर नहीं लग रहा, इससे ज़्यादा अच्छा तो वाइट और सिल्वर में लगेगा। अगर मैं यहाँ पर इसको जाऊँ यहाँ से, हाँ कुछ ऐसा design बेहतर लग रहा है मेरे हिसाब से, ये ज़्यादा बेहतर है। ये हमने कुछ ऐसा बनाया ताकि हमारा लगे कि वो थ्री डी था, थोड़ा सा इफेक्ट आ रहा है, ठीक है। अब ये देखें यहाँ तक आपका जो design है वो ऑलमोस्ट कंप्लीट है एज ए अभी मैं जो t-shirt design दिखा रहा हूँ। अब यहाँ पर जो लोगो चेंज है या जो चीज़ें हैं, अब इसका आर्ट बोर्ड है ना, आप थोड़ा सा छोटा कर लेना, साइड से बराबर करना, ज़्यादा आर्ट बोर्ड से। आर्ट बोर्ड के अंदर ही चीज़ें रहें तो बेहतर है, बाहर नहीं जानी चाहिए। बाहर जाने की वजह से वो आपको एरर दे देगा कि आपकी चीज़ें आर्ट बोर्ड से बाहर है, रिजेक्शन इशू आ जाएगा। अगर मैं इसको यहाँ पर प्लेस करूँ ज़्यादा बेटर रहेगा यहाँ पर, ठीक है। मैं इसको यहाँ पर प्लेस कर देता हूँ। ये आपकी फाइल बन चुकी है। जो ये ग्रेडियंट है इसको एक्सपेंड करने की ज़रूरत नहीं है। एक्सपेंड किसको करना होता है, जिसमें आपका कोई लाइन ऑब्जेक्ट या कोई लाइन आ रहा हो या टेक्स्ट आ रहा हो। ये टेक्स्ट भी सारा एक्सपेंड हुआ हुआ है, सारी चीज़ें एक्सपेंड है। ग्रेडियंट मैश इसको एक्सपेंड नहीं करते, और जो इफेक्ट्स हैं शेडो इफेक्ट है ये नहीं डालना। अब जो ये आपको नज़र आ रहा है ना शर्ट के नीचे शेडो इफेक्ट, ये समय मैश टूल के थ्रू आपको ये लाइनें नज़र आ रही होगी, ये मैश टूल है। मैश टूल के थ्रू Freepik की फाइल में ये शेडो दिया गया, ठीक है। इसको आपने ध्यान में रखना है कि ये कैसे अप्लाई हो रहा है। यहाँ पर अगर मैं देखूँ ना यार, इसके शोल्डर में थोड़ा सा मुझे टेक्सचर सा मिल रहा है, इसको मैं इम्प्रूव कर सकता हूँ। इम्प्रूव कैसे कर सकता हूँ? अगर मैं इसको डार्क करूँ ना थोड़ा सा, ये देखें कुछ नहीं, आई थिंक सो ये बेटर है, इसको थोड़ा सा डार्क कर सकते हैं। हाँ ये हो गया। सेम इसी तरह मैं अगर इस पे जाता हूँ, ये वाले पे, इसको भी मैं डार्क कर देता हूँ। ये देखें कुछ ऐसा design थोड़ा सा इम्प्रूव और हो गया। तो ये था हमारा T-shirt design. इसको सिंपली अगेन आपने क्या करना है, सेव एज में जाना है। ये भी बता देता हूँ कैसे जाना है। ए आई, ए आई की जगह आपने E P S file select करनी है। देन आपका नाम रखना है t-shirt, टी, ठीक है, टी, t-shirt नाम रख लेते हैं इसका, ठीक है। ई पी एस सेलेक्ट किया, यहाँ से जो ई पी एस का फॉर्मेट मैं सेलेक्ट करता हूँ Illustrator 10 ई पी एस का क्या फ़ायदा है, अक्सर लोगों के पास पुराना वर्जन होता है तो उस सूरत में ये बहुत हेल्पफुल साबित होता है। सिंपली मैंने सेव कर दिया, ये फाइल सेव होगी। साथ ही अगर आप लोग इस फाइल को उसमें अपलोड करते हैं Freepik के ऊपर, तो आपने एक्सपोर्ट एज जेपीजी भी इसकी फ़ाइल देनी पड़ती है आपको साथ। जेपीजी में किया और आपने इसको सेव कर दिया। अगेन ये सेटिंग्स देख लें, सेम सेटिंग रख के आपने इसको सेव करना है। ओके, यहाँ पर आपने रख दिया इसको। अब देखिए मैं आपको दिखाता हूँ, ये देखें ये आपकी जेपीजी फाइल थी और ये आपकी ईपीएस फाइल है, दोनों फाइल्स बन चुकी हैं। तो यहाँ तक हमारा काम कंप्लीट है। ये देख सकते हैं दोनों फाइल्स बन चुकी हैं। ये फाइल जो अपलोड करें Shutterstock Freepik के ऊपर। और इसके अलावा आप देखें सिंपल बात यह है, यहाँ पर लोगो चेंज करें, बाकी शर्ट का design है वो इस मैंने यहाँ पर दो design डाउनलोड किए थे, आप और भी फ्री डाउनलोड्स करके उसके अंदर से शर्ट को यूज़ कर सकते हैं। ठीक है, इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं एक और टॉपिक के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।